इतिहास एक रोमान्चक यात्रा है। यह यात्रा हमें समय और संसार के आरपार ले जाती है। आज हम जिस दुनिया में रहते हैं, उसे ऐसा बनाने में हमसे पहले आए लोगों ने महतुपूर्ण योगदान दिया है। उनके जीवन के सुख दुख, अपने युक की समस्याओं से जूजने की उनकी कोशिशें, उनकी खोजें और आविशकार, इनहीं के ताने बाने में मानव समाज बदला। लंबे अंतराल में धीमे धीमे होने वाले परिवर्तनों का असर इतिहास के जरोके से ही देखा जा सकता है। इतिहास पढ़कर ही हम समझ पाते हैं कि आधुनिक दुनिया अनेक सदियों से हो रहे बदलावों का परिणाम है। जो कविताएं इस श्रंखला में हम सुनेंगे वे इतिहास की कुछ रोचक सचाईयों से हमें रूबरू कराएंगी। C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है ये श्रंखला इतिहास एक कहानी। इस श्रंखला में आईए आज सुनते हैं ये गीत। कौन हैं भारत वासी। भारत विविधताओं का देश हैं समय समय पर भारत में अनेक देशों से लोग आते रहे हैं जिन में से कुछ भारत में ही सदा के लिए बस गए। ये लोग कैसे भारत की मूल सभिता और संस्कृती में रच बस गए और कैसे इन्होंने यहां के खान पान, रहन सेहन, वेश भूशा, रीती रिवाजों आदी पर अपना प्रभाव डाला देखते हैं इस कविता में। जानने कितने ही देशों से जाने कितने ही देशों से भारत आये लूग अनेक। रंग रूप वेश भाशा, रंग रूप वेश भाशा जाती जिनकी एक। जाने कितने ही देशों से भारत आये लूग अनेक। कुछ लेने धन आये थे तो कुछ करने व्यापार दिवि भेता भरी सब भेता पार फिव यही बने आधार हा रंग रूप वेश भाषा ना थी जिनकी एक जाने कितने ही देशों से भारत आये लूग अनिक कौन है हम में फर्देसी और कौन है भारत वासी नहीं जाने सकता यह कोई हमने बसी एक का ऐसी रंग रूप वेश भाषा ना थी जिनकी एक जाने कितने ही देशों से भारत आये लूग अनिक कौन है भारत वासी अभी आप सुन रहे थे ये गीत कर दो दो दोग्प कर दो दोग्स झाल झाल झाल